Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको इस वीडियो में जैसे सभी साइज़ के ब्लाउज़ की जो sleeves cutting होती है वो कैसे करनी है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। जैसे ये वीडियो आप देखने के बाद जैसे फोर टक्स ब्लाउज़ हो या कटोरी ब्लाउज़ हो या प्रिंसेस कट ब्लाउज़ हो या डबल कटोरी हो, किसी भी साइज़ के कटोरी ब्लाउज़ हो या किसी भी छोटा हो बड़ा हो, आप सभी साइज़ के ब्लाउज़ में आप स्लीव जो है वो कटिंग कर सकते हैं। तो वो कैसे कटिंग करनी है वो मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से समझाऊंगी। जैसे इससे पहले भी मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है, वैसे भी मैंने बहुत सारे कटिंग्स कटोरी ब्लाउज़ की या प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की, सिंपल ब्लाउज़ की जो मैंने अपलोड की हुई है उसमें भी बताया है। लेकिन जो नए सब्सक्राइबर है उनके लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, जैसे जो जब भी स्लीव्स की कटिंग करते हैं आपको इस तरह से पेपर या आपका कपड़ा जो है वो लेना है और इसे इस तरह से रखना है। बंद बाजू जो है वो आपको अपने साइड में रखनी है, खुली साइड जो है आपको इस तरह से रखनी है। तो आप क्या करना है, जब भी आप लंबाई तो आपको पता होती है, जैसे ब्लाउज़ के ऊपर ब्लाउज़ की स्लीव जब नापते हैं तो जितनी आपकी लंबाई होगी उसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना पड़ता है। लेकिन चौड़ाई जब निकालनी है तब आपको दिक्कत आ जाती है। जो बेसिक सीखते हैं तो उनको ये दिक्कत आ जाती है। तो इसकी इसीलिए आपको क्या करना है, परफेक्ट स्लीव्स जो है वो निकालना है। अब जब भी आप स्लीव्स की कटिंग करते हैं तो आपको क्या करना पड़ता है, फ्रंट या बैक साइड आपको लेनी है। उसके बाद जो आपका आर्मोल है, आर्मोल को आपको क्रॉस में नापना है। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक आपको क्रॉस में नापना है। ये आता है हमारा आठ इंच। आठ इंच आर्मोल आता है तो आपको क्या करना है, इसमें आधा इंच प्लस करना है, यानी कि साढ़े आठ इंच लेना है। इसकी चौड़ाई निकलती है हमारी साढ़े आठ इंच। तो साढ़े आठ इंच पे आपको एक मार्किंग करनी है। साढ़े आठ इंच पे मार्किंग करने के बाद यहाँ आपको क्या करना है, इस तरह से सीधी लाइन खींचनी है और जो एक्स्ट्रा मार्जिन है, एक्स्ट्रा मार्जिन को आप कट करेंगे। अब एक्स्ट्रा मार्जिन को कट करने के बाद इसे आपको इसकी लंबाई नापनी है। अब आपके स्लीव्स की लंबाई पाँच इंच है तो आपको पाँच इंच पे मार्किंग करनी है। उसके आगे आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है। जो भी जितनी भी आपकी लंबाई होगी उसमें आपको डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखना है। और यहाँ पे हम एक सीधी लाइन खींचते हैं और यहाँ आपको जो एक्स्ट्रा पेपर है उसे हमें कट करना है।
कट करने के बाद ये देखिए, यहाँ आपको तीन इंच पे एक मार्किंग करनी है, जो हम सभी साइज़ के स्लीव्स के लिए तीन इंच ही लेते हैं। तीन इंच लेने के बाद यहाँ आपको एक इंच सीधा रखना है और इस साइड में भी आपको एक इंच सीधा लेना है। दोनों साइड में हमने एक एक इंच सीधा लिया है। सीधा लेने के बाद ये देखिए, यहाँ आपको इस तरीके से इसमें आपको ज्वाइन करना है। ये देखिए, ये जो शेप होता है ये हमारा बैक साइड में ज्वाइंट होता है। अब देखिए दूसरा शेप जो होता है ये एक इंच होता है, एक इंच में सीधा लेना है और इसमें से आपको ये शेप को निकाल के इसमें आपको ज्वाइन करना है। ये दोनों के बीच में आपको एक इंच का गैप होना चाहिए। ये दोनों के बीच में आपका एक इंच का गैप होना चाहिए। तो इस तरीके से आपको ये जो दूसरा शेप है इस तरह से देना है। और यहाँ आपको क्या करना है, जैसे ये जो गोलाई आती है हमारी ये फ्रंट साइड में ज्वाइंट होती है और ये गोलाई आती है ये हमारी बैक साइड में ज्वाइंट होती है। उसके साथ साथ जैसे यहाँ पे हमारा साढ़े छः इंच बॉटम है तो इसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना है, आठ इंच, और इसे इस तरह से हम ज्वाइन करेंगे। अब देखिए यहाँ आपको इसे कट करना है। पहले हम इस तरह से कट करते हैं और जब हमारी फ्रंट साइड आती है तो आपको इस तरह से पकड़ना है, स्लीव्स को खोलना है, सिर्फ आपको ये फ्रंट साइड में ही इसे कट करना है। ये देखिए यहाँ पे आपको इस तरह से हमारी ये स्लीव्स की जो कटिंग है इस तरह से आती है। आप सभी साइज़ के ब्लाउज़ के लिए कटोरी blouse, princess cut blouse, double कटोरी ब्लाउज़ हो या फोर टक्स ब्लाउज़ हो, सभी साइज़ के लिए यही फार्मूला यूज़ करके आप स्लीव्स की कटिंग जो है वो कर सकते हैं। इसमें आपको क्या करना है, जैसे हमारी स्लीव जो है आपको बड़ी स्लीव्स बनानी है, जैसे यहाँ पे हमने पाँच इंच लिया है, पाँच इंच की स्लीव्स तैयार पाँच इंच आएगी और इसमें आपको दस इंच, नौ इंच, दस इंच लेनी है। तो जितनी आपकी इस लंबाई होगी उसमें आपको डेढ़ इंच लेना है। इसका चौड़ाई लेने का तरीका एक जैसा, जैसे फ्रंट साइड में आपको फ्रंट साइड लेनी है, फ्रंट या बैक साइड लेनी है, आपको आर्मोल जो है उसे आपको क्रॉस में नापना पड़ता है। जितना आपका आर्मोल आएगा उसमें आपको आधा इंच प्लस करना है और यहाँ पे आपकी स्लीव्स की चौड़ाई निकलेगी। लंबाई जितनी होगी उसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना है। उसके साथ साथ जब हम थ्री फोर स्लीव्स बनाते हैं, जैसे तेरह इंच, चौदह इंच, पंद्रह इंच, सोलह इंच तक स्लीव्स बनाते हैं, तो लंबाई आपको ऐसे, चौड़ाई आपको ऐसे रखनी है, तीन इंच पे ही मार्किंग करनी है और बाजू का शेप जो है वो देना है। सिर्फ आपको इसकी लंबाई नापनी है और लंबाई जो है लंबाई बढ़ानी है। उसके बाद जैसे हम फुल स्लीव्स बनाते हैं यहाँ तक, तो 20 इंच, 21 इंच, 22 इंच जितनी भी आपकी स्लीव्स की लंबाई होगी, सिर्फ आपको लंबाई बढ़ानी है, उसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना है और चौड़ाई निकालने का सही तरीका वही है। जब हम चुन्नट वाली बाजू निकालते हैं, यहाँ पे आपकी चुन्नट रहती है, जब फुल बाजू बनाते हैं और यहाँ पे चुन्नट चाहिए होती है, तब आपको क्या करना है, लंबाई में जैसे यहाँ तक आप नापोगे तो 20-21 इंच आपकी लंबाई होगी। चुन्नट वाली बाजू चाहिए तो आपकी चुन्नट जैसे कपड़े के हिसाब से हम चुन्नट बनाते हैं, पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, तो आपको कपड़ा जो है स्लीव्स जितनी बीस इंच स्लीव्स है तो आपको पच्चीस छब्बीस इंच लेना है और जैसे वो उसमें चुन्नट आएगी और डेढ़ इंच जो है वो आपका एक्स्ट्रा मार्जिन रहेगा। तो इस तरीके से आपको लेना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत सारा सिंपल तरीके से आपको ये समझाया है। आप किसी भी साइज़ की और कौन सी भी स्लीव जो है वो आप कट कर सकते हैं। अभी वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.